और मैं आपका ध्यान एक और बात की तरत्ति लाना चाहता हूँ 340 किलोमेटर के पुरवांचल एक्सप्रजबे की विशेष्ता शिर्फ यही नहीं है कि यह लखनव, बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपूर, अयोध्या, अम्बेड करनगर, मउ, आजमगर और गाजीपुर को जोड़ेगा इसकी विशेष्ता ये है कि एक्सप्रेश वे लखनव से उन शहरों को जोड़ेगा जिन में विकाश की असीम आकांग्शा है, जहां विकाश की बहुत बड़ी संभावना है इस पर आज यूपी सरकार योगी जी के नेत्रुतों में बाईस हजार करोड पे से जादा भले खर्च किये हो लेकिन भविश्वे एक्सप्रेश में लाखों करोड के उद्योगों को यहां लाने का माध्यम बनेगा मुझे अंदाजा नहीं है कि मिडिया के जो सासी यहां है उनका ध्यान इस और गया है कि नहीं कि आज यूपी में जिन नए एक्सप्रेश वे पर काम हो रहा है वो किस तरह शहरों को जोडने वाले हैं करीब तीन सो किलोमेटर का बुंदेल खान एक्सप्रेश वे किन सहरों को जोडेगा जित्रकूट, बांदा हमीरपूर, महोवा, जालोन, ओरैया और इटावा 90 किलोमेटर टाग गोरगपूर लिंग एक्सप्रेश वे कितने सहरों को जोडेगा गोरगपूर, आमबेडकर नगार, संत कबीर नगार और आजमगार करीब 600 किलोमेटर का कंगा एक्सप्रेश वे किन सहरों को जोडेगा मेराट, हापूर, बुलन सहर, अमरोहा, संभल, बदायू, साजहापूर, हर्दोई, उन्नाव, राइबरेली, प्रतापगड और प्रयागराज अब यह भी सोचिए, इतने सारे छोटे-छोटे शहरों को भी, अम मुझे पताएं, इन में से कितने सहर बड़े मेटरो सिटी माने जाते हैं, इन में से कितने सहर राज के दूसरों सहरों के अच्छी तरह कनेक्टेट रहे हैं, यूपी के लोग इन सवालों का जवाब जानते भी हैं, और यूपी के लोग इन बातों को समझते भी हैं, इस तरह का काम यूपी में आजादी के बार पहली बार हो रहा है, पहली बार उत्तर प्रेट की आकांचाओं के प्रतीक, इन शहरों में आदुनिक कनेक्टिवीजी को इतनी प्रात्फिक तादी गई है, और भाईयों और भेहनों, आप भी ये जानते हैं, कि जहां अच्छी सड़क पहुंती हैं, अच्छे हाइवेज पहुंते हैं, वहां विकास की गती बढ़ जाती है, रोजगार निर्मान और तेजी से होता है, साथियों, उत्तर प्रजेश के और द्योगी विकास के लिए, बहतरीन कनेक्टिविटी जरूरी है, यूपी के कौने कौने को जोड़ा जाना जरूरी है, मुझे खुशी है, कि आज, योगी जी की सरकार, बिना भेदबाव, कोई परिवारवाद नहीं, कोई जातीवाद नहीं, कोई खेत्रवाद नहीं, सबका साथ, सबका अविकास, इस मंतर को ले करके, काम में जुटी है, जैसे जैसे यूपी में, एक्सप्रेस वे तयार होते जा रहे हैं, वैसे वैसे यहाँ, इंडरस्ट्रियल कोरिडोर का काम भी, शुरू होता जा रहा है, पुर्वान चल एक्सप्रेस वे की इस गिर्थ, बहुत चल नए उद्योग लगने शुरू हो जाएंगे, इसके लिए, 21 जग़ों को भी, चिन्नित भी किया जा चुका है, आने वाले दिनों में, इन एक्सप्रेस वे की, किनारे, जो शहर बसे हैं, उन शहरों में, फूर्ट प्रोसेजिंग दूट से जुड़े उत्पाथ, कोईल स्टोरेज, बंडारा, इन से जुड़ी गतिविद्या, तेजी से बढ़ने वाली है, फल, सब्धी, अनाज, पशुपालान, और खेती से जुड़े दूसरे उत्पाथ, या फिर, फार्मा, इलेक्ट्रिकाल, टेक्स्टाइल, हैंडलूम, मेटाल, फर्निचार, पैट्रोचेमिकल सेक्टर से जुड़े उद्योग, इन सभी को, यूपी में बनने वाले नए एक्सपेस बे, नई उर्जा देने वाले हैं, नए आकर्षन के केंद्र बनने वाले हैं, साथियों, इन उद्योगों के लिए, जरूरी मेन पावर तैयार करने के लिए भी, काम शुरू कर दिया गया है, इन सहरों में, आई टी आई, दूसरे एजुकेशन, और ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट, मेडिकल इंस्टिट्यूट्स, ऐसे संस्थान भी स्थापित किये जाएंगे, यानि खेत हो, या उद्योग, यूपी के युवाओं के लिए, रोजगार के अनेक विकल्ब, आने वाले समय में हाँ बनने वाले हैं, यूपी में बन रहा डिपेंस कोरिडोर भी, यहां रोजगार के नए अउसर लाने वाला है, मुझे विश्वाथ है, यूपी में हो रहे इंफ्रास्टेक्टर के ये काम, आने वाले समय में, यहां की अर्थ ववस्ता को नई उंचाई देंगे, भाई और बहनों, एक व्यक्ति, गर भी बनाता है, तो पहले रास्तों की चिंता करता है, मिट्टी की जाँच करता है, दूसरे पहलूँ ओपर विचार करता है, लेकिन यूपी में हमने लंबा दौर, ऐसी सरकारों का देखा है, जिनोंने कनेक्टिविटी की चिंता किए बिना ही, अउद्योगी करण के बड़े बड़े बयाम दिये सपने दिखाए, परणाम ये हुआ, कि जरूरी सुभिदाओं के अभाव में, यहां लगे अनेक कारखानों में ताले लग गए, इन परिस्टिटियों में ये भी दुर्बाग्य रहा, कि दिल्ली और लखलाओं दोनों ही स्थानों पर, जाए लखलाओं होई या दिल्ली, दोनों ही स्थानों पर, परिवार बादियों का ही दब्लबा रहा, सालों साल तक परिवार बादियों की यही पार्टनर्जीप, यूपी की आकांख्षाओं को कुचलती रही, बरबाद करती रही, भाईयों बहनों, सुल्तानपुर के सपूत, और मैं बड़ी गंबीरता से कहना चाहता हूँ, सुल्तानपुर के सपूत, स्रीपती मिस्राजी के साज भी तो यही हुआ था, जिनका जमिनी अनुभाव, और कर्मशिल्ता ही पुझी थी, परिवार के दरवारियों ने, उनको अपमानित किया, ऐसे कर्मयोगियों का अपमान, यूपी के लोग कभी नहीं भुला सकते, आज यूपी में, डबल इंजिन के सरकार, यूपी के सामान्य जन को, अपना परिवार मान कर काम कर रही है, यहाँ जो कार खाने लगे हैं, जो मिले हैं, उनको बहतर तरीके से चलाने के साथ साथ, नए निवेश, नए कार खानों के लिए माहोल बनाया जा रहा है, अहम ये भी है, कि यूपी में आज, शिर्फ पांच साल की योजना नहीं बन रही, बलकि, इस दसक की जरुरतों को ध्यान में रखते हुए, वई बाव साली उत्तर प्रदेश के निर्मान के लिए, इंफ्रास्ट्रक्टर बनाया जा रहा है, पुर्वी और पस्चमी डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर से, उत्तर प्रदेश को पुर्वी समुद्री तर्ट और पस्चिमी समुद्री तर्ट से जोडने के बीचे, यही सोच है, माल गाडियों के लिए बने, इन विशेज रास्तों से, यूपी के किसानों की उपच और फ्रेक्टरियों में बना सामान, दुनिया के बाजारों तक पहुंच पाएगा, इसका लाब भी, हमारे किसानों, हमारे व्यापारी, हमारे कारवारी, एथ हर छोटे मोटे साथ्यों को होने वाला, भाई और बेनों, आज इस कारकम में मैं यूपी के लोगों की कोरोना वैक्सिनेशन के लिए पहतरिन काम करने पर भी प्रसौंसा करना चाहता हूँ, यूपी ने 14 करोड कोरोना टीके लगा कर अपने राज्य को देशी नहीं, बल्कि दुनिया में अग्रणी भुमी का मैं खड़ा किया है। दुनिया के अनेक देशों की तो इतनी कुल आबादी तक नहीं है। साथियो मैं यूपी के लोगों की इस बात के लिए भी सराना करूँगा, कि उसने भारत में बनी वैक्शिन के खिलाब किसी भी राजनितिक अपपरचार को टिकने नहीं दिया। यहां के लोगों के स्वास्त से, उनके जीवन से खिलवार की इस साजिस को यूपी के लोगों ने परास्त कर दिया है। और मैं ये भी कहूंगा, यूपी की जनता इन्हें इसी तरह आगे भी परास्त करती रहेगी। भाई और बेहनों, यूपी के चव तरफा विकास के लिए हमारी सरकार दिन रात मेहनत कर रही है। कनेक्टिविटी के साथ ही यूपी में बुनियादी सुविताओं को भी सर्वोच्च प्राक्षिक्ता दी जा रही है। इसका सबसे अधिक लाब हमारी बेहनों को हुआ है, नारी शक्ति को हुआ है। गरीब बेहनों को जब उनका अपना पक्का घर मिल रहा है, उनके नाम से मिल रहा है, तो उनको पहचान के साथ-साथ गर्मी, परसा, सर्दी, ऐसी अनेक परेरसानियों से भी मुक्ति मिल रही है। बिजली और गैस कनेक्शन के अभाव में भी सबसे अधिक परेशानी माता और बेहनों को होती है। अब इज़्जदगर बनने से घर भी सुख है और बेटियों को भी अफ्सकुल में बिना किसी हिचक के पढ़ाई का रास्ता मिला है। पीने के पानी की परेशानी में तो ना जाने माता और बेहनों को कितनी पीडिया गुजर गई। आज जाकर हर गर जल पहुँचाया जा रहा है। पाइप से पानी पहुँच रहा है। सिर्फ दो साल में ही यूपी सरकार ने करीब करीब 30 लाख ग्रामिन परिवारों को नल से जल पहुँचा दिया है। और इस वर्थ लाखों बहनों को अपने घर पर ही शुद्ध पेजल देने के लिए डबल इंजीन की सरकार पुरी तरह से प्रतिवत्त है। मातव के अभाव में भी अगर सबसे हदित परेशानी किसी को होती तो वो भी हमारी मातव उबेहनों को ही होती थी। बच्चे से लेकर पूरे परिवार के स्वास्त की जिन्ता खर्च की जिन्ता ऐसी होती थी को अपना इलाज कराने तक से बचती थी लेकिन आयुश्मान भारत योजना नए अस्पतालों मेडिकल कॉलेजों जैसे शुविदाओं से हमारी बेहन बेटियों को बहुत बड़ी राहत मिली है साथियों डबल इंजिन की सरकार के जब ऐसे डबल लाम मिलते हैं तो उन लोगों का मैं देख रहा हूँ आपा खो रहे हैं क्या क्या बोले जा रहे हैं उनका बिचली थोना बहुत स्वाबाविक है जो अपने समय में असपल रहे वो योगी ची की सफलता भी नहीं देख पा रहे हैं जो सफलता देख नहीं पा रहे हैं वो सफलता पचा कैसे पाएंगे भाई यो बेहनों इनके सोर से दोर सेवा भाव से राष्टर निर्मार में जुटे रहना यही हमारा कर्म है यही हमारी कर्म गंगा है और हम इस कर्म गंगा को ले करके सुजलाम सुभलाम का बातावन बनाते रहेंगे मुझे भी सवास है आपका प्यार आपका आशिरवार हम सब को ऐसे ही मिलता रहेगा एक बार फिर पुर्वान चल एक्प्रेजवे की आप सब को बहुत बहुत बदाई मेरे साथ बोलिए पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल